स्वर्गवासी श्रीमती अलका हेमंत पाटिल इनके स्मृति प्रत्यर्थ। अंध अपंगों को नई नई ऊंचाइयां प्राप्त करने के लिए प्रेरित करने वाली लेखमाला। Client service department, National Association for the Blind, India के ग्रामीण अपंग सशक्तिकरण कार्य के लिए समर्पित। Madhukar Chaudhari. विधाता का निर्मित किया मनुष्य प्राणी जब जीवन विकास के पथ पर अग्रसर हो जाता है तो वह प्राणी अपने तन मन धन के साथ अपनी बुद्धिमत्ता, क्षमता और कौशल विकास का ध्येय प्राप्त करने में सिद्ध हो जाता है। उसकी यही सिद्धता ध्येय प्राप्ति तक रुकती ही नहीं है। जब वह एक ध्येय प्राप्त कर लेता है तो उसे और कई सारे नए ध्येय दृष्टिपथ में आते हैं, जिन्हें पाना वह अपने विकास की जरूरत समझ लेता है। उसकी जिंदगी किसी मकाम पर आकर कभी रुक नहीं सकती, वह हर एक मकाम के आगे कदम बढ़ाकर आगे की ओर बढ़ता रहता है। इसी सिलसिले को प्रगति पथ का राही कहा जा सकता है। ऐसे राही अपने लिए और दूसरों के लिए भी विश्वासपूर्ण तरीके से जीवन विकास के पथ का राही बना देते हैं। आज हम परिचित होने वाले हैं ऐसे ही एक व्यक्तित्व से जो अपने जीवन में स्थापित होने के लिए उच्च शिक्षा हासिल कर रहा था, तभी वह सिर्फ 23 वर्ष की आयु में अपने आंखों की दृष्टि रेटिना डिटैचमेंट होने से दृष्टिबाधिता का शिकार हो गया। जैसे जैसे वह अपने आंखों की रोशनी पाने के लिए मुमकिन इलाज कर रहा था, वैसे वैसे डॉक्टरों की राय इसे नामुमकिन बता रही थी। एक वक्त ऐसे आया जब उसने अपने अंधत्व को स्वीकार करते हुए अपने आप को इस तरह से ढाल लिया कि वह अपने जीवन में स्थापित होने में कामयाब हो जाए। ऐसा करने वाला व्यक्ति मानसिक दृष्टि से मजबूत होता है। वह जब मंजिल पाने के लिए अग्रसर हो जाता है तो राह में आने वाली हर बाधा, मुश्किल या कठिनाई को पार कर आगे बढ़ते रहने का निश्चय कर लेता है। वह कुशाग्र बुद्धिमत्ता का धनी होते हुए अपने जीवन में सफलता की ओर अग्रसर होते रहने की दृढ़ महत्वाकांक्षा मन में संजोए हुए था। इसी तरह से जीवन पथ का यह राही अपने देश में और विदेशों में भी दृष्टिबाधितों के लिए शिक्षा उपलब्ध करने वाला क्रांतिदूत बन गया। उसका नाम था श्री मधुकर खंडेराव चौधरी। महाराष्ट्र राज्य के जलगांव जिले में सावदा नामक एक छोटा शहर है, जहां एक सदन परिवार में जन्मा मधुकर बचपन से ही कुशाग्र बुद्धिमत्ता वाला बालक था। उनके बड़े भाई और अन्य परिवार वाले उच्च शिक्षित थे। उनसे प्रेरणा पाकर मधुकर भी उच्च शिक्षा पाने का सपना संजोए हुए था। अपने शहर की स्कूल से उसने शांत परीक्षा अच्छे गुणों से पूरी की।
उस दौरान वह संस्कृत विषय में बहुत अच्छी रुचि दिखाकर सफल हुआ, इसलिए उसे उस वक्त जगन्नाथ शंकर सेठ शिष्य वृत्ति प्राप्त हुई। मधुकर ने पदवी प्राप्त करने हेतु जलगांव के एम जे कॉलेज में शास्त्र शाखा में दाखिला लिया। अपनी पदवी शिक्षा दौरान उसे गणित विषय में सराहनीय रुचि थी। वह अच्छे गुण प्राप्त करने में सफल हुआ और उसने डिस्टिंक्शन प्राप्त कर पदवी हासिल कर ली। आगे चलकर वह मुंबई आकर अपनी आगे की पढ़ाई जारी रखना चाहता था, इसलिए उसने आर के टी कॉलेज उल्हासनगर में गणित विषय के साथ एम एस सी करने के लिए दाखिला लिया। इसी पढ़ाई के दौरान एक बरसाती रात में सोने के उपरांत जब उसकी नींद खुली तो उसकी आंखों के सामने पूरा अंधेरा छा चुका था। अपनी आंखों को मलकर वह देखने की कोशिश करता रहा, पर सब कुछ व्यर्थ हुआ। अब दौर शुरू हुआ अलग अलग नेत्र तज्ञों से इलाज कर दृष्टि प्राप्त करने की कोशिशें करते रहने का। इस प्रक्रिया में तीन वर्ष गुजर गए और मधुकर अंधतत्वों को स्वीकार कर अपने आप में योग्य बदलाव कर जीवन में स्थापित होने के लिए प्रेरित हो गया। अब उसने ठान लिया कि मैं जीवन में शिक्षक बनकर स्थापित होऊंगा। इसलिए उसने साधना कॉलेज द्वारा बीएड की पदवी का प्राप्त करने के लिए दाखिला लेकर पढ़ाई शुरू कर दी, जो उन्होंने 1974 से 75 में प्राप्त कर ली। इस दौरान उनकी दृष्टिवान सहपाठी कुमारी मंदा से उनका लगाव बढ़ गया। दोनों ने निर्णय लिया कि हम दोनों जीवन साथी बन जाएंगे। उन्होंने शादी कर वे विवाह बंधन में बंध गए। अब कुमारी मंदा का नामकरण श्रीमती मंगल चौधरी में परिवर्तित हो गया। उसके एक शुभ चिंतक ने उसे Victoria Memorial School for the Blind Tardev Mumbai के बारे में बताया। मधुकर ने वहां जाकर उस स्कूल के बारे में और अंध कल्याण के क्षेत्र से जुड़े हुए संस्थाओं के बारे में जरूरी जानकारी प्राप्त की। उसने ब्रेल लिपि सीख ली और उसी स्कूल में शिक्षक पद ग्रहण कर लिया। इस प्रक्रिया के दौरान इंडिया के मोबिलिटी ऑफिसर श्री चौकसी जी ने उन्हें मोबिलिटी ट्रेनिंग दिलाई। अपने शिक्षक पद की जिम्मेदारी निभाते हुए उन्होंने दृष्टिहीन बच्चों को गणित और शास्त्र विषय सिखाए। मैं जब उनके ज़माने की विद्यार्थी को मिला तो उसने बताया कि अगर किसी अंध व्यक्ति को गणित आसानी से सीखना है तो चौधरी मास्टर से सीखना चाहिए। जब इसके बारे में मैंने चौधरी जी से पूछा तो उन्होंने बताया था कि मैंने विद्यार्थियों को गणित अच्छी तरीके से सिखाने के लिए फ्लैश कार्ड सिस्टम ब्रेल लिपि में विकसित की थी। वह कार्ड लेकर बच्चे आसानी से गणिती का ज्ञान प्राप्त कर लेते थे।
उसके उपरांत मधुकर ने इंडिया से Perkins School for the Blind USA से विशेष शिक्षक प्रशिक्षण प्राप्त करने के लिए छात्रवृत्ति हासिल कर उसे पूरा किया। वी एम स्कूल ने उसे विशेष शिक्षक प्रशिक्षण केंद्र में प्रशिक्षण लेने की सिफारिश की। इस प्रशिक्षण दौरान मधुकर ने इंडिया से जुड़े हुए कई सारे महानुभावों के बारे में जानकर उनसे संपर्क प्रस्थापित किए। उन्होंने इस प्रशिक्षण दौरान विशेष शिक्षकों के लिए कई सारे चर्चा सत्र तथा सम्मेलन आयोजित किए। मधुकर की इस क्षमता ने जाने माने शिक्षाविदों को प्रभावित कर दिया और वे जान गए कि यह एक लंबी रेस का घोड़ा है। उन दिनों इंडिया की शिक्षा समिति की बागडोर श्रीमती रहमत फाजलबॉय जी के हाथों में थी। वह पूरे भारतवर्ष में दृष्टिबाधितों की शिक्षा का कार्य विकसित करना चाहती थी। अपने किसी भी कार्य के लिए वह अनुदान स्वरूप धनराशि जुटाने में भी माहिर थी। उन्होंने इंडिया की कार्यकारी समिति की बैठक में इंडिया का शिक्षणाधिकारी नियुक्त करने के लिए मंजूरी लेकर उचित उम्मीदवार ढूंढ रही थी। इस प्रक्रिया में उन्होंने श्री Madhukar Chaudhari को सन 1980 में इंडिया के शिक्षणाधिकारी पद की जिम्मेदारी सौंप दी। श्रीमती फाजलबॉय की दूरदृष्टि और चौधरी जी की क्षमताओं में भविष्य में भारतवर्ष में दृष्टिबाधितों की शिक्षा नीति में एक क्रांति का आगाह कर दिया। चौधरी जी ने शिक्षा विभाग की जिम्मेदारी संभालते ही अपने देश की दृष्टिबाधिताओं के लिए स्कूलों की सूची बनाकर उनसे संपर्क किया। वहां पढ़ाई करने वाले विद्यार्थियों को किस किस साधन सामग्री तथा उपकरणों की कमी है, उसके बारे में जानकारी इकट्ठा की। उनकी जरूरतों को पूरा करने हेतु विदेशों से ब्रेल किट्स अनुदान रूप में मंगवाकर उन स्कूलों तक पहुंचाए। उन्होंने इंडिया की शैक्षणिक छात्रवृत्ति देने के कार्य का भी विस्तार किया। वे अपने देश में एकात्मता शिक्षा पद्धति का विकास करने वाले अग्रणी बने। उन्होंने दृष्टिबाधितों की शिक्षा पद्धति पर गहन अभ्यास किया। उनका ज्ञान सागर जितना विशाल और गहरा था। उन्होंने अपने देश के कोने-कोने में जाकर वहां की संस्थाओं के पदाधिकारी, शिक्षाविद, स्कूलों के शिक्षकों से मिलकर एकात्मता शिक्षा पद्धति का विस्तार करने हेतु उन्हें राजी कर योग्य प्रशिक्षण दिया। श्रीमती फाजलबॉय की इच्छानुसार उन केंद्र को आर्थिक सहायता उपलब्ध करवाने में वे सफल हुए। चौधरी जी एक मिलनसार स्वभाव के व्यक्ति होते हुए सबसे अपने व्यक्तिगत संबंधों को वृद्धिंगत करने में रुचि रखते थे।
इसीलिए वे एक कुशल प्रशासक बनने में सफल हुए। चौधरी जी कुशलता के साथ नए नए प्रशिक्षणों को डिजाइन करने में माहिर थे। उन्होंने functional course, refresher course, dialogue programme, para profession course जैसे कई सारे कोर्सेस व्यवसायियों को, शिक्षकों को, सेवा भवियों को और नेत्रहीन बच्चों के माता पिताओं को देकर एकात्मता शिक्षण पद्धति सही ढंग से अपने देश में लागू की। इसीलिए उन्होंने कई सारी पुस्तकें और पुस्तिकाएँ लिखकर और उन्हें छपवा कर मराठी, हिंदी और अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित की। वे रिहेबिलिटेशन काउंसिल ऑफ इंडिया की कंटिन्यूइंग रिहेबिलिटेशन एंड एजुकेशन पद्धति विकसित करने में सहभागी हुए थे। वे एनसीईआरटी के साथ भी जुड़े रहे और उन्हीं के मार्गदर्शन के लिए सलाहकार भी बने। श्रीमती सुवर्णा आहूजा द्वारा लिखी गई भारतीय ब्रेल शिक्षक नामक पुस्तक को चौधरी जी ने अपने देश के कोने-कोने में भेजकर हिंदी ब्रेल सिखाने में अच्छा खासा योगदान दिया है। उन्होंने अपने विभाग से पूरे देश में दृष्टिबाधितों के लिए उपकरण और साहित्य सामग्री की बिक्री करने का कार्य किया। उन्होंने Braillers bank for the blind योजना बनाकर जरूरतमंद दृष्टिबाधितों के लिए ब्रेलर्स मशीनें उपलब्ध करवाई। साइट सेवर इंटरनेशनल द्वारा भारत में integrated comprehensive development scheme for rehabilitation and education of the blind ग्रामीण विभागों में चलाया जा रहा था। इसके तहत चौधरी जी को गुजरात के मेहसाणा और ईडर विभाग में भेजा गया। वहां बड़ी संख्या में नेत्रहीन विद्यार्थी पढ़ रहे थे। उन्हें एकात्मता शिक्षा पद्धति में सम्मिलित करने का सफल काम चौधरी जी के मार्गदर्शन में किया गया। इस कार्य का प्रचार और प्रसार पूरे देश में हुआ। इसी दौरान जर्मनी में दृष्टिबाधितों की शिक्षा और पुनर्वास विषय पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन हुआ, जिसमें चौधरी जी को सम्मिलित होने का अवसर प्राप्त हुआ। अब उस प्रोग्राम के लिए विशेष शिक्षकों की जरूरत को महसूस करते हुए उन्होंने अपने ही कार्यालय में विशेष शिक्षक ट्रेनिंग कोर्स आयोजित किया। वहां कई सारे कर्मचारियों ने, स्वयंसेवियों ने और नेत्रहीनों की माताओं ने यह कोर्स पूरा कर वे शिक्षक पद पर नियुक्त हो गए। चौधरी जी ने देश के कोने-कोने में ऐसे ही शिक्षक प्रशिक्षण कोर्सेस आयोजित कर उन्हें अपनी योजना में सम्मिलित कर लिया। चौधरी जी ने दृष्टिबाधितों की गणित विषय सीखने की क्षमता को बढ़ावा देने हेतु यूनिसेफ नामक जागतिक संगठना से प्रायोजकत्व हासिल कर अपकस प्रशिक्षण कोर्स विकसित किया। यह कोर्स दृष्टिबाधितों के शिक्षकों को दिया जाने लगा। देश भर में ऐसे कई प्रशिक्षण कोर्सेज चलाए गए।
जिसका लाभ दृष्टिबाधित विद्यार्थियों यो को मिला। उन्होंने भारत में गणित विषय सिखाए जाने के लिए मैथमेटिकल कोड्स में एकरूपता लाने हेतु काम किया। उन्होंने विदेशों में और भारतीय संस्थानों में इस्तेमाल किए जाने वाले मैथमेटिकल कोड्स का गहन अध्ययन किया। उस पर तदन्यों और शिक्षकों से विचार विनिमय कर आसानी से इस्तेमाल किए जाने वाले कोडों की भारतीय मैथमेटिकल कोड संहिता बनाई, जो National Institute for Visually Handicapped Dehradun द्वारा पब्लिश की गई। यह कोड सीखने के लिए उन्होंने भारत भर भ्रमण कर वहां के शिक्षकों को प्रशिक्षित किया। श्रीमती फाजलबॉय की अनुमति से उन्होंने सन उन्नीस सौ पंचानवे में अपने कार्यालय में बहुविकलांग दृष्टिबाधित बच्चों को प्रशिक्षण देने हेतु विशेष शिक्षकों के प्रशिक्षण कार्यक्रम तैयार कर उसे कार्यान्वित किया। उनके इस प्रकल्प से देश विदेशों में उनको ख्याति प्राप्त हुई और देश के कोने कोने में बहुविकलांग दृष्टिबाधित बच्चों को प्रशिक्षित करने के उपक्रम शुरू हुए। उन्हें चौधरी जी ने विशेषज्ञों की मदद से प्रशिक्षित करवाकर उन्हें इंडिया के तरफ से आर्थिक सहायता भी मुहैया करवाई। सन 2000 में चौधरी जी ने रिहेबिलिटेशन काउंसिल ऑफ इंडिया के नियमों और National Institute for Empowerment of Persons with Visual Disability के मंजूरी से वर्ली सी फेस, मुंबई में Training Centre for Teachers of Visually Handicapped का दो वर्ष कालावधि का स्पेशल डिप्लोमा इन एजुकेशन शुरू किया। वहां विशेष शिक्षकों को प्रशिक्षित कर शिक्षा संस्थानों में और सरकार के सर्व शिक्षा अभियान में रोजगार प्राप्त करने का मौका मिलने लगा। इन सभी कार्यों के दौरान चौधरी जी को विशेषज्ञ तथा सलाहकार के रूप में राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय समितियों में सम्मिलित होने का बहुमूल्य अवसर प्राप्त हुआ, जैसे कि Sight Saver International, UNICEF, Rehabilitation Council of India, National Institute for Visually Handicapped आदि। उन्होंने Blind Graduate Forum of India और अंधजन मंडल मुंबई के साथ जुड़कर अंध कल्याण के कार्यों को चालना दी। चौधरी जी शिक्षा क्षेत्रों में काम करते करते कई सारे शास्त्रज्ञों से मिले जो शिक्षा क्षेत्र में संशोधन कर बच्चों को पढ़ने की आसानी से खेल खेल में और आनंददायक रीति से सिखाने के तरीके खोज कर विकसित किए थे। उनका अध्ययन कर वे उन्हें अपने बच्चों को सीखने के लिए आजमाने लगे और उसके परिणाम देखकर वे बहुत ही प्रभावित हुए। जब उनका संबंध मेरे साथ हुआ और हमें चर्चा करने का मौका प्राप्त हुआ तब हमारी चर्चा सात घंटों तक चली।
उसके दौरान मेरे पुत्र को स्कूली शिक्षा देने पूर्व में उसकी पढ़ाई हंसते खेलते हुए कैसे की जा सकती है, इस विषय पर शास्त्रज्ञों की अनुसंधान पद्धति के साथ मुझे विस्तृत रूप में जानकारी दी। मैंने वही तरीके अपनाकर मेरे बेटे को पढ़ाया जो नर्सरी स्कूल में प्रवेश लेने से पूर्व चंदा मामा की किताब तथा अंग्रेजी अल्फाबेट्स पढ़ता था। उसकी ज्ञान प्राप्ति की ललक इतनी बढ़ गई कि जो आम आदमी के सोच के परे थी। वह अपने आप पढ़ते हुए सॉफ्टवेयर क्षेत्र में स्थापित हो गया। वे गणित विषय में अपनी रुचि बढ़ाते रहने में सदैव मशगूल रहे। अब उनका ध्यान आदि जगत गुरु स्वामी शंकराचार्य जी द्वारा प्रसिद्ध ग्रंथ वैदिक मैथमेटिक ने खींच लिया। अपनी पत्नी के साथ मिलकर उस ग्रंथ के अंग्रेजी भाषांतर का अध्ययन किया। उस ग्रंथ में गणितीय समस्याएं आसानी से और अविलंब हल करने के लाखों तरीके हैं। उन्हें खुद समझ सीख कर अपने बच्चों को सिखाएं। इस पर अधिक अध्ययन कर वे दृष्टिबाधित बच्चों को सीखने हेतु उनके विशेष शिक्षकों को प्रशिक्षित करना चाहते थे। इसलिए उन्होंने योजना बनाई, लेकिन दुर्भाग्यवश वे इसे अमल में नहीं ला सके। भगवान ने दृष्टिबाधितों को वैदिक मैथमेटिक की शिक्षा से वंचित कर दिया। चौधरी जी की जीवन ज्योत 3 मई 2003 को अंतराल में विलीन हो गई। श्रीमती फाजलबॉय ने भारत के दृष्टिहीन बच्चों को शिक्षित करने का प्रण लिया था। उनके इस सपने को साकार करने वाला व्यक्ति था श्री Madhukar Chaudhari. इन्होंने ही दृष्टिबाधितों की शिक्षा क्षेत्र में आमूलाग्र क्रांति लान वाले अग्रदूत बने हैं, जिसकी वजह से आज भारत के दृष्टिहीन व्यक्ति जो कल जनता से दिए जाने वाले कर पर जी रहे थे, वे आज करदाता बनकर भारत के विकास में अपना योगदान देकर अपने जीवन में नई नई ऊंचाइयां प्रस्थापित कर रहे हैं। भगवान Madhukar Chaudhari जी को फिर एक बार पुनर्जीवन देकर इस दुनिया में भेजे, इन अपेक्षा के साथ हम आज भी जी रहे हैं और मेरे दृष्टिबाधितों के हितैषी ऐसी ही चाह रखकर भगवान की प्रार्थना कर रहे हैं। चौधरी जी तो अपने कार्यों से अमरत्व प्राप्त कर चुके हैं, उन्हें भूलना दुनिया के लिए नामुमकिन है। हेमंत ज पाटिल, मानद सचिव, National Association for the Blind, India.